यदि आपके पास कोई Flat है या Flat खरीदने जा रहे हैं, अगर मान लीजिए Flat जो है वो किसी प्राकृतिक आपदा में टूटता है या मान लीजिए पुराना होके वो इमारत जो है बेकार हो जाती है, तो ऐसी कंडीशन में क्या आपका जिस ज़मीन पे Flat बनी थी उसमें कोई अधिकार होता है या नहीं होता है? कई लोगों के कमेंट आए, कई लोगों का कन्फ्यूज़न इस वीडियो में दूर हो जाएगा और जो भी कानून है उसके बारे में बात करेंगे। इससे पहले आपसे कहूँगा, यदि आपका प्रॉपर्टी से संबंधित कोई भी डाउट है, आप लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हमसे। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आते हैं अपने टॉपिक पर। अगर देखा जाए तो वास्तव में एक Flat के रूप में अपार्टमेंट Flat के खरीदार एक संरचना नहीं देखते हैं, वे उस भूमि का एक हिस्सा भी खरीदते हैं जिस पर यह संरचना सौदा के हिस्से के रूप में खड़ी होती है। भूमि पर यह स्वामित्व भूमि यूएसएल कहलाता है। यूएसएल में होम यूरर के अविभाजित हिस्से के रूप में माना जाता है। देखिए इसमें क्या है कि Flat जो आपने खरीदा है वो भाई हवा में तो टिकेगा नहीं, वो जो है उसका कंस्ट्रक्शन नीचे से ज़मीन से होकर आएगा और जो आप खरीदते हैं आप पूरी संरचना देखकर खरीदते हैं, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में दो कंडीशंस हैं। यदि मान लीजिए भूकंप आने पर, कोई प्राकृतिक आपदा आपदा आने पर आपका Flat जो है वो टूट सकता है या पुराना होने के कारण, बिल्डिंग पुरानी होने के कारण। तो प्रश्न आता है क्या आपके भूमि पर आपका स्वामित्व रहेगा, कब्जा रहेगा? हालाँकि देखिए आजकल जो इमारतें हैं वो भूकंप रोधी होती हैं, भूकंप आने पर भी वो नहीं टूटती। अगर बाई चांस टूट जाती हैं, भूकंप के कारण गिर जाता है, तो Flat पर कोई अधिकार नहीं रहेगा। बिल्डिंग गिर जाने से Flat का अधिकार खत्म हो जाता है, लेकिन जिस ज़मीन पर Flat बना हुआ है उस ज़मीन का आनुपातिक अधिकार आपको मिलेगा। जैसे मान लीजिए कोई ज़मीन है, उस पर 10 Flat हैं, 10 लोगों ने Flat खरीदे थे, तो Flat अगर मान लीजिए पूरा गिर गया है, पूरा जर्जर हो गया है, तो ऐसी कंडीशन में दसों लोगों का उस ज़मीन पे अधिकार आनुपातिक रूप से रहेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो मान लीजिए फ्लोर वाला जो Flat है, मान लीजिए जो भूतल पे था, वो कहे कि नहीं ये ज़मीन मेरी हो गई, तो ऐसा नहीं है। जितने भी 10 थे जिन्होंने Flat Flat खरीदा था, उन सभी का आनुपातिक रूप से उस भूमि पर अधिकार होता है। दूसरी बात, अगर उस बिल्डिंग का बीमा हुआ है, यदि आप बीमा चला रहे थे, बीमा किस्त भरा हुआ है, तो उस ज़मीन पर फिर से बीमा कंपनी बिल्डिंग बनवाएगा और आपको Flat यहाँ पे मिलेगा। इस मामले में जैसा बिल्डिंग बना बना हुआ था ठीक वैसा ही बिल्डिंग बीमा कंपनी जो है आपका बनाएगी और जिस फ्लोर में जितना बड़ा Flat आपका था उतना ही बड़ा Flat आपको दिया जाएगा।
बिल्डर का कोई भी जिम्मेदारी नहीं रहता है जब तक कि कानून यह साबित नहीं होता है कि बिल्डर इसके जिम्मेदार है। देखिए, यदि प्राकृतिक आपदा हो या मान लीजिए Flat आपका पुराना होकर टूटता हो, आपकी जो ज़मीन है उस ज़मीन में सभी लोगों का आनुपातिक रूप से हिस्सा रहता है। ऐसा नहीं है कि जिसने ज़मीन पे Flat खरीदा है वो कहे कि ज़मीन हमारी है, तो ऐसा नहीं है। जो भी बिल्डिंग के ऊपर बनी है उसी ज़मीन के ऊपर बनी है और जो भी बिल्डिंग बनाई जाएंगी ज़मीन के ऊपर ही बनाई जाएंगी, हवा में कोई बिल्डिंग नहीं टिकती है। इसलिए जब भी Flat की रजिस्ट्री होती है, जो भी Flat खरीदते हैं, ध्यान रहे Flat अगर लीज पे लिया है तो कोई भी हिस्सा नहीं है आपका। यदि मान लीजिए आपकी Flat की रजिस्ट्री है, स्वामित्व ट्रांसफ़र हुआ है आपका, तो यहाँ पे आपका उस ज़मीन में हिस्सा होता है आनुपातिक रूप से। आनुपातिक रूप से मतलब है जैसे मान लीजिए 20 लोग हैं तो 20 लोगों का ही उस ज़मीन में हिस्सा होगा। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और कोई भी आपका प्रश्न है, कोई भी डाउट है, कोई भी आप लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं।